आधुनिक फाइटर प्लेन राफेल को अंबाला में तेनाद किया गया है अंबाला वो जगह है जहां से राफेल चीन और पाकिस्तान जैसे दुश्मन देशों को धूल चटाने के लिए चंद मिन्टों में दुश्मन के इलाके तक पूंच सकता है एफोस के बेडे में शामिल हुए इस आधुनिक विमान की सुरक्षा अब उतनी ही महतुर्पोन हैं जितना दीश के लिए राफेल इसी के चलते अब एब एब मार्शल मानविंदर सिंग ने अंबाला में ओडने वाले कबूतरों को राफेल के लिए खत्रा बताया है उन्होंने एक पत्र लिखर एबेस के नजदीक उडने वाले पक्षियों राफेल के आसमान में उडने वाले कबूतरों की वज़े से राफेल को नुखसान की आशंका जताते हुए कहा कि ये जल्द से जल्द अंबाला एबेस के 10 किलोमेटर के दायरे में उडने वाले कबूतरों पर रोक लगाई जाए ताकि राफेल के उडने में किसी भी तरह की समस्या ना हो ऐसे में नजारा जो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं ये अंबाला में आम है कि अंबाला में उडने वाले राफेल और जगवार के नस्दी कबूतर उड़ते रहते हैं जो किसी भी वक्त हाथ से का कारण बन सकते हैं आपको बता दें कि एर मार्शन ने ये चिंता जाहिर करने का पत्र पांच अगस्त को लिखा था जिसके बाद ये चिठीवाय उसेना मुखाले से 17 अगस्त को दिस्पैच हुई थी और 28 अगस्त को शेहरिस्ताने निकायवे भाग ने अंबाला नगर निगम को इस संबंद में पत्र लिखा वहें मामले को गंबीता से लेते हुए नगर निगम अंबाला ने 28 अगस्त को ही लोगों को नोटिस जारी कर दिये और इस पश्ट कर दिया है कि अगर आने वाले दिनों में किसी ने कभूतर उड़ाए तो उनके खिलाफ कारवाई की जाएगी शीरि मानवेंदर सिंग जी एर मार्शल्स डेक्टर जिर्नल ने हमारे चीर सेक्टी शीरिमधी केशनी एरोडा आईयस को एक पत्तर लिखा और वह पत्तर हमारे पास डेक्टर जर्नल अर्वन लोकल बोडी से प्राप्त हुआ उसमें ये किया गया है कि जो भी एर सेशन जह ना रखा जाई क्योंकि रफैल एक खत्रा होने के कारण पक्षी दस किलोमेटर के आसपस नजर नहीं आने चाहिए वह पर तो इस संद्रम में नगरिंगा मंबाला के द्वारा लोगों को नोटिस दिया गया है और उनको ये कहा गया है कि अपने कबूतर जो पक्षी हैं मामला है तो वैस्तों व्यक्तियों को ये खुदी सोचना चाहिए कि उनको जो भी इनके कबूतर पक्षी है वो यहां से थोड़ी दोरी पे तर्स किलोमेटर से ज्यादा दोरी पे ले जाए क्योंकि देश की सुरक्षा मामला है अगर ये नहीं ऐसा नहीं करेंगे तो उनके कि दो करम बाला से बहर ले जाने पड़े तो हम इसमें कोई बुराई नहीं है देश की सुरक्षा पहले